Hi everyone, hope you doing well. बहुत टाइम हो गया था इस सीरीज़ पे कोई वीडियो बनाए और आप सबकी इतनी सारी रिक्वेस्ट और स्ट्रैटेजीज पेंडिंग थे, सो ये महीने में दूसरा वीडियो डाल रहा हूँ इस पर। So today's video is part of our famous subscriber strategy series where we will be sharing trading strategies provided by our subscribers. अगर आपको भी आपकी स्ट्रैटेजी शेयर करना है लोगों से और उसका रिजल्ट देखना है तो आपको स्क्रीन पे एक मेल आईडी दिख रहा होगा, उस पर अपना अपना सेटअप भेज दीजिए आप, उसका सेटअप का नाम और जो भी आपको क्रेडिट्स लगेगा जैसे नाम, इंस्टा आईडी एक्सेट्रा, वो मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और एक चीज़ बताना भूल गया, अगर रिजल्ट्स अच्छा हुआ तो मैं क्रेडिट्स तो दे ही दूंगा, एंड let's say results अच्छा नहीं रहा तो don't worry, I will not mention your name unless you want me to. और अगर आपको अनोनिमस रहना है तो भी नाम नहीं लूँगा। हम ऐसे ही वीडियो बना के हमारी trading कम्युनिटीज़ को बढ़ा सकते हैं। I appreciate लोग इसमें ऑलरेडी बहुत सारा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो आज का स्ट्रेटजी हमारे सब्सक्राइबर Bipin Tadha के तरफ से है। So today we are going to back test another strategy which we are calling ADX plus 200 EMA strategy from our subscriber mister Bipin Tada. ये स्ट्रेटजी मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि बहुत सिंपल टू एग्जीक्यूट है बट पावरफुल भी है। सो, उनने अपने मेल में लिखा था कि ये स्ट्रेटजी आप banknifty में टेस्ट करना और फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम में, क्योंकि वो बहुत प्रॉफिटेबल है उसमें। सो, हम भी इसको banknifty में ही टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि कैसे काम करता है। तो इंट्रो के हम स्ट्रेटजी पे चलते हैं, जहां हम ADX plus 200 EMA strategy from our subscriber mister Bipin Tada को टोटल हंड्रेड टाइम्स टेस्ट करेंगे इन banknifty और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम trading व्यू ओपन करेंगे, अभी ऊपर क्लिक करेंगे और banknifty सर्च करेंगे। तो यहाँ पर banknifty आ जाएगा, इसे ऐड कर देंगे। अब टाइम फ्रेम को हम फाइव मिनट्स कर देंगे। इसके बाद ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और adx सर्च करेंगे। सो ये बिल्ट इन वाला आ जाएगा, इसे ऐड कर देंगे। अब इसके इंडिकेटर में जाएंगे और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ऐड करेंगे। आप ऊपर से सिंपली एक हॉरिजॉन्टल लाइन ऐड क्लिक करके इधर क्लिक करोगे ना तो अपने आप आ जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली ऑल्ट एच करना तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन अपने आप आ जाएगा। अभी इस लाइन पे डबल क्लिक करो और कोऑर्डिनेट्स को ट्वेंटी कर दो। लो अभी वापस ऊपर इंडिकेटर में जाओ और ये में सर्च करें तो आपको इधर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आएगा, इसे हम दो बार चार्ट में ऐड कर देंगे। अब जो फर्स्ट वाला है हम उसका सेटिंग्स ओपन करेंगे और लेंथ को टेन कर देंगे। फिर स्टाइल में जाके इसको ग्रीन कलर कर देंगे और थिकनेस बढ़ा देंगे और ओके कर देंगे। अब सेकेंड ईएमए का भी सेटिंग ओपन करेंगे और लेंथ को टू हंड्रेड कर देंगे। स्टाइल में जाके कलर को वाइट कर देंगे और थिकनेस बढ़ा देंगे।
लो, हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। First rule, ADX should be below 20। फिर a candle close price should be above both 10 EMA and 200 EMA। जैसे यहाँ देखिए, यह ADX 200 के नीचे है और यहाँ पर ये कैंडल का जो क्लोज प्राइस है ना वो 10 EMA और 200 EMA के ऊपर क्लोजिंग दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। Entry would be at close price of the trigger candle. Stop loss would be previous swing low और मैक्स 150 पॉइंट्स। हम लोग प्रीवियस स्विंग लो ही रखेंगे। अगर प्रीवियस स्विंग लो 150 पॉइंट्स के ऊपर रहा तो हम मैक्स 150 पॉइंट्स ही स्टॉप लॉस रखेंगे और टारगेट 1.5 टाइम्स द रिस्क। सो जैसे आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल विन था। इसमें एक और कंडीशन हम ये डाल रहे हैं कि आप दिन में सिर्फ मैक्स 2 स्टॉप लॉस ले सकते हो। अगर आपका 2 स्टॉप लॉस हिट हुआ तो आप ट्रेड आगे नहीं करोगे। Okay, I am clear about it. चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ भी ADX 20 के नीचे गया और यहाँ पर प्राइस देखो ना 10 EMA और 200 EMA के ऊपर है। सो ये वाला कैंडल हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज पे एंट्री ले लेंगे। स्टॉप लॉस ये प्रीवियस स्विंग लो के नीचे रखेंगे और टारगेट 1.5 टाइम्स द रिस्क। और ये एग्जाम्पल भी विन था। चलिए और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे ये देखिए, यहाँ भी ADX 20 के नीचे गया है और प्राइस यहाँ पर भी 10 EMA और 200 EMA के ऊपर है। सो ये वाला कैंडल हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज प्राइस पे एंट्री ले लेंगे, stop loss previous swing low के नीचे रखेंगे और target 1.5 times the risk. But unfortunately हमारे लिए ये लॉस था। कोई बात नहीं, अब तक तो हम सबको पता चल ही गया है विन और loss is part of the game ना। सो चलिए, आपको आई होप आपको बाय रूल्स क्लियर है। आगे बढ़ने से पहले I would like to give a shout out to Chart Prime who are today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a customer indicator service. ये बाकी इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स नहीं देते। इनका गोल उन ट्रेडर्स पे फोकस है जो अपने trading करियर के बारे में सीरियस है और इनके टूल को एज अ बाई और सेल के तरह यूज़ ना करे, इनको अपने एनालिसिस में यूज़ करे। ये आपको टोटल 5 इंडिकेटर्स प्रोवाइड करते हैं which has more than 20 different confluence point जो आप अपने एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। जैसा उनमें से एक ये है जिसका नाम है डायनामिक रिएक्टर। ये आपको मार्केट ओरेकल के अंदर मिल जाएगा। इसको आप मूविंग एवरेज का बड़ा भाई मान सकते हो। आप में से बहुत लोग होंगे जो 100 मूविंग एवरेज या फिर 200 मूविंग एवरेज को यूज़ करते होंगे for an important support and resistance level देखने के लिए। सो, जब मैं चार्ट में ऐड करता हूँ ना, देखो ये दोनों के मुकाबले कितना बेटर सपोर्ट और रेजिस्टेंस दिखा रहा है। यहाँ देखो ना, जब ये प्राइस 200 मूविंग एवरेज को ब्रेक करके नीचे गया तो आप यहाँ आपको यहाँ तक फॉल मिला, राइट। बट अगर आपने ये डायनामिक रिएक्टर देखा होता तो आपको अर्ली एंट्री मिल गया होता और इतना बड़ा टारगेट मिल गया होता। अब ये एग्जैक्टली क्या करता है, कैसा है, मुझे नहीं पता, बट फ्रॉम माय ऑब्जर्वेशन ये दोनों लाइन का एवरेज नहीं है एग्जैक्टली। बट मैंने ये नोटिस किया है कि ये दोनों लाइन के रेंज में मूव करता है और जब भी ये दोनों मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर होता है, जिसे डेथ क्रॉस भी बोला जाता है, यहाँ पर ये मूविंग एवरेज है ना, उसके उधर ही मूव करता है। अगर आपको इसके बारे में और डिटेल में जानना है तो मैं चार्ट प्राइम का यूट्यूब का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता कि आपको हमेशा पैसा बना के देगा, but what I could suggest is कि हम लोग ट्रेडर्स है राइट, तो हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would suggest to take their 1 month subscription and try out their product. और जितना एक्सपेरिमेंटेशन या बैक टेस्टिंग करना है कर लो ना, सही लगा तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करो, कौन फोर्स करता है। मेरा कोड यूज़ करोगे तो आपको 40% तक ऑफ मिल जाएगा उनके प्रोडक्ट पे। मेरा कोड यूज़ करोगे तो आपको 40% तक ऑफ मिल जाएगा उनके प्रोडक्ट पे। चलिए अब रूल्स फॉर सेल एंट्री भी देख लेते हैं। फर्स्ट रूल सेम है, that is ADX should be below 20। फिर candle close price should be below both 10 EMA and 200 EMA। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर ADX 20 के नीचे गया है और ये कैंडल का जो क्लोजिंग है ना वो 10 EMA और 200 EMA के नीचे है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। Entry would be the close price of the trigger candle. Stop loss previous swing high और मैक्स 150 पॉइंट्स और टारगेट 1.5 टाइम्स द रिस्क। सो ये एग्जाम्पल विन था। चलिए और एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे ये देखिए, अभी यहाँ पर ADX 20 के नीचे गया है और प्राइस यहाँ भी 10 EMA और 200 EMA के नीचे है और क्लोजिंग दिया है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। सो हम इसके क्लोज पे एंट्री ले लेंगे, स्टॉप लॉस प्रीवियस स्विंग का हाई रखेंगे और टारगेट 1.5 टाइम्स द रिस्क। सो ये एग्जाम्पल भी विन था। चलिए आई होप आपको स्ट्रैटेजी क्लियर है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल्स कवर करता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। तो इस स्ट्रैटेजी को टोटल हम 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली विन रेट चेक करेंगे। I will let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट्स देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 54 was win and 46 was loss. So win rate हुआ 54%। Total gain in account was 44.70% and max drawdown is minus 6.68%. Continuous win in a row is 10 और continuous lose in a row is 5. So total duration of the test was 3.09 months. So जैसे आप देख सकते हो strategy is profitable. 44.7% gain in 3 months. Test duration is quite good यार। ड्रॉडाउन भी देखो ना माइनस 6.68% है, which is quite good for a index strategy. For a simple strategy results are extremely impressive. Kudos to mister Bipin Tadha for sharing this strategy with us. आप भी आपकी स्ट्रेटजी हमारे से शेयर कर सकते हो, आप, आपको स्क्रीन पे दिखाया गया ईमेल आईडी पे मेल करके। एज ऑलवेज जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर स्ट्रेटजी को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि स्ट्रेटजी कैसे काम करता है। So I add the strategy in the Google sheet, link in the description, and this takes the 14th position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video.
अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपकी स्क्रीन पे होगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट बना के आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। Make sure to check out Chart Prime from below description link. मेरा कोड यूज़ करोगे तो आपको 40% तक ऑफ मिल जाएगा उनके प्रोडक्ट पे। और अगर आपको ये वाली Backtesting sheet चाहिए ना, तो मैंने इसे ऑलरेडी मेरे चैनल पे शेयर किया है। आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी स्ट्रेटजी आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरे स्ट्रेटजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow and show support. More awesome contents are on the way. So see you next time.